नमस्कार दोस्तों, Examनगर में आपका स्वागत है। This is Ajay और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ prelims का सिलेबस, वो भी किस सब्जेक्ट का, Geography सब्जेक्ट का। इसके पहले मैं आपको UPSC से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बुकलेट बता चुका हूँ, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप जाकर वह वीडियो देख सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, बने रहिए वीडियो के साथ क्योंकि आपको पूरा सिलेबस prelims का बताया जाएगा। इसके आगे जो इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा उसमें हम mains की वीडियो mains की वीडियो बनाएंगे। इसमें mains का सिलेबस रहेगा किस सब्जेक्ट का, Geography सब्जेक्ट का। तो Geography को सबसे पहले आपके लिए बता दें, Geography को टू पार्ट में बांटा गया है। एक हो गया हमारा इंडियन Geography, एक हो गया फिजिकल और वर्ल्ड Geography. ठीक है दोस्तों, इंडियन Geography में हम इंडिया के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले इंडिया की कुछ लोकेशन के बारे में बात करते हैं, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, टाइम जोन, इनके बारे में हम बात करते हैं। इसके अलावा हम हमारे नेबर कंट्री के बारे में बात करते हैं। उसके अलावा इम्पोर्टेंट स्टेट के बारे में बात करते हैं। स्टेट क्या होते हैं, जैसे कि जो टू वाटर बॉडीज़ को ऐड करते हैं उनको क्या बोलते हैं, स्टेट बोलते हैं। लाइक पाल्क स्ट्रेट हो गई, बेरिंग स्ट्रेट हो गई। पाल्क स्ट्रेट किस किस के बीच में है, इंडिया और श्रीलंका के बीच में है। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। इसके आगे चलते हैं तो हमें क्या देखने मिलता है, स्टेट और उसकी पोजीशन देखने को मिलती है। जैसे कि इंडिया का कौन सा स्टेट कहाँ पर है उसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। इसके बाद हम स्टेट विथ इंटरनेशनल बॉर्डर, ठीक है दोस्तों, तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमारी बॉर्डर किस किस इंटरनेशनल बॉर्डर से जुड़ी हुई है। जिस तरीके से यहाँ राजस्थान के यहाँ क्या होता है, ये गुजरात हो गया, तो यहाँ पर क्या है हमारा पाकिस्तान है। क्या है, पाकिस्तान से हमारी बॉर्डर ऐड हुई हुई है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अगर हम फिजिकल फीचर की बात करें तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है हिमालय। हिमालय जो हिमालय के बारे में हमें क्या क्या पता होना चाहिए, सबसे पहले हमें उसकी जियोलॉजिकल फॉर्मेशन, किस तरीके से फॉर्मेशन हुई, कौन सा टाइप का माउंटेन है, फोल्ड माउंटेन है या ब्लैक माउंटेन है या किस तरह से उसकी फॉर्मेशन हुई, थोड़ी सी उसकी फॉर्मेशन कैसे हुई, वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, वहाँ का क्या कैसा है क्लाइमेट, वहाँ की वेजिटेशन कैसी है, कौन कौन से पेड़ पाए जाते हैं, उसके अलावा वहाँ की सॉइल कैसी है, बायोडाइवर्सिटी कौन सी है, पक्षी कैसे पाए जाते हैं, इसके अलावा मेजर पासेस कौन कौन से हैं, जैसे नाथुला का आपने नाम जरूर सुना होगा। इसके अलावा वहाँ का सिग्निफिकेंस क्या है आपको पता ही होगा। ये जैसे हिमालय है तो जो नॉर्थ से ठंडी हवाएं आती हैं तो उसके लिए रोकता है, और दूसरी तरफ जब मानसून की हवाएं आती हैं तो उसके लिए भी रोकता है और वो बारिश कराता है। तो ये हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके साथ साथ जो नॉर्थ से आक्रमण कर रही आते हैं उनके लिए भी रोकता है। ठीक है दोस्तों, इसके आगे पढ़ते हैं तो ग्रेट नॉर्थ इंडियन प्लेन के बारे में पढ़ना है, जो हिमालय के जस्ट नीचे है। यूपी का एरिया हो गया, उसके अलावा बिहार का एरिया होगा, उत्तराखंड का एरिया हो गया, इन सब एरिया में जो नॉर्थ प्लेन कहा जाता है, यहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है क्योंकि यहाँ एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन बहुत अच्छे तरीके से होता है। तो इसके लिए भी हमें क्या क्या, इसकी सारी चीज़ें, इसकी भी हमें यही चीज़ें पढ़नी है। वहाँ का climate, vegetation, soil, biodiversity, major passes नहीं, और वहाँ पासेस तो नहीं होंगे, जैसे सिग्निफिकेंस क्या है, ये सब चीज़ें हमें हमारे नॉर्थ प्लेन के बारे में पढ़ना है। और सेम चीज़ हमें किसके बारे में पढ़ना है, हमारे पेनिनसुलर इंडिया के बारे में पढ़ना है।
जो यहाँ पर है। पेनिनसुलर इंडिया में कौन कौन सी रिवर है, इसके बारे में ही हमें आगे चलकर पढ़ना है। इसके अलावा डेजर्ट के बारे में हमें जानना है। उसके बाद कोस्ट लाइन और प्लेन एरिया के बारे में और प्लेन एंड आइलैंड के बारे में पता करना है, ठीक है। आपको यहाँ पता ही होगा, यहाँ हमारा अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह है और यहाँ पर हमारा लक्षद्वीप है और ये हमारे क्या है, कोस्ट लाइन एरिया है, ठीक है दोस्तों। इसके आगे बढ़ते हैं तो हमारे लिए रिवर सिस्टम पढ़ना है। रिवर सिस्टम में क्या पढ़ना है, हमारे लिए कौन कौन सी रिवर पढ़नी है, हिमालय रिवर पढ़नी है। इसके बाद हमें पेनिनसुलर रिवर पढ़नी है। हिमालय में सबसे इंपॉर्टेंट कौन कौन सी है, गंगा, यम यमुना हो गई, ब्रह्मपुत्र हो गई, इंडस हो गई। पेनिनसुलर रिवर में क्या क्या पढ़ना है, कृष्णा हो गई, गोदावरी रिवर हो गई, ठीक है। और इसके बाद रिवर बेसिन क्या है, रिवर बेसिन बोले तो एक रिवर से कितनी रिवर मिलकर उनका क्या बना रहा है, बेसिन बनता है, ठीक है। उसके बाद हमें उनका रीजनल डेवलपमेंट पढ़ना है। जैसे ये गंगा निकली है, इसके यहाँ सिटी किनारे की सिटी बसी हुई है, उनमें रीजनल डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हुआ है, कल्चरल डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हुआ है। इसके बाद हमारे लिए हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पढ़ने हैं, कौन सी नदी पर कौन सा डैम बना हुआ है, एक स्विच इंदिरा गांधी कैनाल कहाँ से निकली हुई है, ये सब चीज़ें हमें इसमें पढ़ना है। उसके बाद हमारे लिए पढ़नी है जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है और जो ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, ठीक है। जैसे नर्मदा को ले लिया जाए तो कौन सी तरफ बहती हैं, वेस्ट तरफ बहती हैं। गंगा को लिया जाए तो कौन सी है, ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, ठीक है। उसके बाद इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर पढ़नी है, कौन सी नदी किससे मिलती है, किस कौन कौन सी नदी की कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं। उसके बाद डिस्प्यूट भी पढ़ने हैं, क्या क्या, जैसे कि आपने एक रिवर का डिस्प्यूट सुना ही होगा, कावेरी कृष्णा, कावेरी रिवर डिस्प्यूट जो साउथ में होता है, ठीक है, कावेरी रिवर डिस्प्यूट, उसके बारे में हमें पढ़ना है। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद क्लाइमेट के बारे में पढ़ना है। क्लाइमेट में क्या पढ़ना है, मानसून, मानसून के बारे में पढ़ना है, कैसे मानसून आता है, एल नीनो क्या होता है, ला नीना क्या होता है। इसके बाद सीजन क्या है, सीजन के टाइप क्या है और साइक्लोन कैसे आता है, ये सब हमें prelims के लिए तैयार करना है। इसके बाद अगर हम और आगे बढ़ते हैं तो मिनरल एंड इंडस्ट्री के बारे में पढ़ना है। मिनरल डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, इंडस्ट्रियल पॉलिसी कैसी है, लोकेशन कहाँ है, Tata and Tata and Tata steel iron and steel industry कहाँ है, इंडस्ट्री कहाँ है, ये सब चीज़ें हमें जानकारी लेनी है। छोटा नागपुर प्लेटू, जहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में हमारे लिए मिनरल्स मिलते हैं, इन सब प्लेटू के बारे में, इन सब मिनरल्स प्लेस के बारे में हमें पढ़ना है prelims की तैयारी के लिए। इसके आगे हम बढ़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर कौन सी फसल कहाँ बोई जाती है, लैंड का यूटिलाइजेशन कैसा होता है, झूम कल्टीवेशन कहाँ होता है या अदर प्रकार की कल्टीवेशन, रबी खरीफ क्रॉप कहाँ बोई जाती हैं, कहाँ सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, ग्रीन रिवोल्यूशन के बारे में पढ़ना है, ये कहाँ है जो स्वामीनाथन द्वारा स्टार्ट किया गया था, इसके बारे में पूरी जानकारी है, इससे कितना प्रोडक्शन हुआ, ये सब चीज़ें हमें पढ़नी है। सॉइल के बारे में पढ़ना है, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, ये सब चीज़ें, और उसके साथ साथ हमें वहाँ कौन सी क्रॉप उगाई जाती है उसके बारे में जानकारी है। इरीगेशन की कैसी फैसिलिटी है, क्या कैनाल बनाई गई है या फिर ड्रिप इरीगेशन होता है या फिर स्प्रिंकल इरीगेशन होता है, इन सब इरीगेशन के बारे में हमें जानकारी लेनी है, ठीक है। अगर लैंड रिफॉर्म की बात करें तो लैंड रिफॉर्म हुआ है, ठीक है, उसके बाद हमें एनिमल हस्बेंड्री के बारे में बता पढ़ना है कि कौन-कौन से एनिमल पाए पाले जाते हैं। उसके बाद हमें गवर्नमेंट स्कीम के बारे में पढ़ना है। अभी अभी जो जो करंट में स्कीम आ रही हैं, प्रधानमंत्री की योजनाएं आ रही हैं, उनके बारे में हमें सारी जानकारी लेनी है, क्योंकि ये prelims पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो हमें नेचुरल वेजिटेशन के बारे में पता करना है, मतलब कि classification of forest, different type of forest पाए जाते हैं, कहीं कहीं एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, कहीं कहीं नॉन एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ये सब फॉरेस्ट के बारे में हमारे लिए जानकारी लेनी है। रेनफॉल का डिस्ट्रीब्यूशन पता करना है, कहाँ कितनी बारिश होती है। जैसे कि आपको पता होगा मेघालय के मासिनराम में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। इस तरीके से हर जगह की बारिश के बारे में पता करना है। जैसे कि हमारे गुजरात के जो रण ऑफ कच्छ है वहाँ उतनी बारिश नहीं होती है, जिससे वहाँ पर डेजर्ट बना हुआ है। ठीक है, इसके अलावा बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में पढ़ना है, नेशनल पार्क के बारे में पढ़ना है, रेड लिस्टेड एनिमल के बारे में पढ़ना है। बायोस्फीयर रिजर्व और नेशनल पार्क तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से एक ना एक क्वेश्चन हर ईयर आता ही आता है। ठीक है, इसके बाद हमें एनिमल के बारे में पढ़ना है, जैसे कि हमारे टाइगर्स हो गए, उनके बारे में पढ़ना है। पूरे एनिमल जो जो रेड लिस्टेड में हैं, जिनकी आबादी एक तरीके से घटती जा रही है, इन सब के बारे में हमारे लिए जानकारी लेनी है। अगर हम और आगे बढ़ते हैं तो हमें क्या करना है, इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में पढ़ना है, जो हमारे ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, पावर एंड एनर्जी सेक्टर है, conventional and non conventional energy source है, एनर्जी कंजर्वेशन है, ये सब हमारे लिए पढ़ना है। ये आपको क्लास एट्थ की ncert, क्लास टेंथ की ncert, उसके अलावा क्लास ट्वेल्थ की ncert में मिल जाएगा। इसके पहले मैंने मटेरियल सारा बता दिया है आपके लिए, वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए, उसके बाद ही आप सिलेबस देखिए, जिसके बाद आपको और अच्छे से आइडिया हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं ह्यूमन Geography से। ह्यूमन Geography से क्वेश्चन बनते हैं, बट उतने ज़्यादा नहीं बनते, वो mains में भी बन सकते हैं। ठीक है, रिसेंट सेंसस क्या है, जैसे कि अभी 2011 में हुआ था, उसके बाद 2021 में होना था, बट कोरोना की वजह से ये सब नहीं हो पा रहा है। अभी आगे चलकर स्थिति सही होती जाएगी तो ये ज़रूर होगा। तो इतनी जानकारी आपको prelims के बारे में पढ़ाई करनी है। उसके बाद अकेला मॉक टेस्ट दे देना है और उसके बाद prelims में बैठ जाना है। 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा, बस मेहनत नहीं छोड़ना है। ठीक है दोस्तों, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक का बटन दबा दीजिए, इसके अलावा वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।